नमस्कार दोस्तों, हम लोग NBS TGT Science 2019 का पेपर हल कर रहे हैं, जिसमें 20 प्रस्ण फुल डिटेल के साथ हल हो चुके हैं, जहां मैंने हर प्रस्ण के चारों आप्शन को भी सॉल्व किया है, आज हम आगे के प्रस्णों को हल करेंगे, दोस्तों हमारा पहला कुश्यन है, विच नेम इस एसोसियेटेड बिद रिलेशन डेल्टा जी इस इक्वल टू डेल्टा एच माइनस T डेल्टा एस, चुकि यह जो बैलू लिखी हुई है, फार्मूला डेल्टा जी इस इक्वल टू डेल्टा एच माइनस T डेल्टा एस, इसे हम कहते हैं, गिप्स हेल्म होल्ट्स एक्वेशन, यह आपने केमेस्टी में पढ़ा होगा, तो यह रियक्शन एसोसियेटेड होती है, गिप्स हेल्म होल्ट्स एक्वेशन, इसमें आप और थोड़ा सा जान लीजिए, डेल्टा जी इक्वल टू होता है, जीरो एट दा एक्विलिब्रियम, और डेल्टा जी इक्वल टू ग्रेटर दैन होता है, यह नॉन स्रीक्षं के लिए यह एंडर गोनिक रियक्षं के लिए डेल्टा जी इसकोल टो लेस दन जीरो होता हूं यह स्पांड टैनियष एंडर गोनिक रियक्षं तो डेल्टा जी मारा अगला क्योश्चिन है which of the following arise directly or indirectly from the meristematic activity अब हम इसमें आप लोगों थोड़ा सा समझाते हैं जाइलम होता क्या है जाइलम जो होता है वो कंड़क्ट करता है वाटर और नूट्रियन को रूट से स्टेम एन लीव्ज तक और ये टू टाइब के होते हैं प्राइमरी जाइलम और दूसरा सेकेंडरी जाइलम जो प्राइमरी जाइलम होता है ये ओर्जिनेट होता है कहां से प्रो कैंबियम से और ये डिवाइड करता है प्रोटो जाइलम एंड मेटा जाइलम में जो ये सेकेंडरी जाइलम होता है ये ओर्जिनेट होता है बैस्कुलर केम्बियम से और एराइस करता है डारेक्टली और इंडारेक्टली और इसका काम क्या होता है इंक्रीज करता है थिकनेस घृत या थिकनेस अब दा प्लांट प्लांट तो ये कुश्चन पूछ रहा है विच अब दा फॉलोइंग जो एराइस होता है डारेक्टली या इंडारेक्टली फ्रॉम दा वर यसटीनिठ अक्टिविटी तो अभी हमने बताया जो येे सैकंड्री जाइलम होता है वह एराइस करता है बैस्कुलर केंट्ली या दिरेक्ली फ्रॉमध फ्रॉम दा मैरी स्टिविडिडी तो इसका ये प्सेंस सही हो गया जया सेकंड्री जायाम क्या काम होता है फूम созд और यह कंड़क्ट करता है फूड मैटीरियल जो सिंथेसाइज होते हैं फोटो सिंथेसिस के दौरा लीव्ज में उसको डाउन बर्ड ले जाता है विच अब दा फॉलोइंग कंपोनेंट री अब्सॉब्ड इन नेफ्रान टीब्यूल इन ए हैल्दी परसन चुकि हम जानते हैं ग्लुकोज, वाटर और अमीनो एसिट्स जो होती हैं वो री अब्सॉब्ड हो जाती है नेफ्रान अब दा हैल्दी परसन तो इसका करेक्ट एंसर होगा सेकेंड ग्लुकोज हमारा अगला कुश्यन है टॉल्वीन हैज इसमें पूछ रहा है टॉल्वीन में कितने सिग्मा और पाई बॉंड होते हैं चुकि हम जानते हैं टॉल्वीन का जो फार्मूला होता है C6, H5, CS3 इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ये एक बेंजीन रिंग है इससे अटैज्ड होता ह है, CH3, एक कार्बन से अटैच होता है हाइड्रोजन, चुकि हम जानते हैं कार्बन की चार बैलेंसीज होती हैं इसलिए इनको बैलेंस करने के लिए अल्टरनेट पाई बॉंड भी इसमें पाए जाते हैं, अब हम इसमें काउंट कर लेते हैं कितने सिग्मा बॉंड है, तो यह एक हो गया, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, दस, यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं, इसमें पंदरा सिग्मा बॉंड एंड पाई बॉंड हम कैसे काउंट करेंगे, जहां पे कार्बन, दो कार्बन के बीच में, जहां पे अगर सिंगल बॉंड है, अगर वो तो वहां पे एक सिग्मा बॉंड होता, अगर डबल बॉंड पाया जा रहा है, तो उसमें एक सिग्मा और एक पाई बॉंड होते हैं, अगर यहीं ट्रिपल बॉंड होता, दो कार्बन के बी तो हमारा ये फोर्थ ओप्सन करेक्ट हुआ 15 सिग्मा एंड 3 पाई बॉंड हमारा अगला कुश्यन है मस्रूम आर पुछ रहे हैं मस्रूम किस क्लास में आता है फाई को माई सिटीज के अंतरगत आते हैं म्यूकर राइजोपस एंड एल्गूगो बैसिडियो माई सिटीज के अंतरगत मस्रूम आता है इसको पफ बॉल भी कहते हैं रस्ट फंजाई भी इसी में आती है दूटेरो माई सिटीज को इंपर्फेक्ट पंजाई कहते हैं क्योंकि इसमें सेप्सूल स्टेज आफ लाइफ साइकल अपसेंट होती है इसको माई सिटीज के अंतरगत आता है एसपरजिलस, पैंसिलिनियम, कैंडीडा और क्लैबी सेप्स चुकि हमसे पूछ रहा है मस्रूम किस क्लास में आता है तो मस्रूम आता है बैसिडियो माई सिटीज के अंतरगत दोस्तों यदि आपको कुश्यन अच्छा लगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करें हमारा अगला कुश्यन है विटामिन्स क्या होते हैं चुकि जो बिटामिन्स होते हैं वो एक आरगैनिक मॉलीक्यूल होते हैं जो इसेंसियल होते हैं हमारी बॉटी के डेबलपमेंट और उनके फंक्सन के लिए बिटामिन बहुत जरूरी होते हैं चुकि अभी मैंने बताया कि एक आरगैनिक सबस्टेंस हैं यह क्लासिफाई होते हैं या तो फैट सॉल्विल विटामिन में या वाटर सॉल्विल विटामिन में और यह function कैसे करते हैं? function करते है as a co-factor या co-enzyme की तरह अब हम इसके option को देखते हैं पहला option है organic molecule होता है used to transfer the energy and information within the cell तो यह गलत है इसका दूसरा option है small organic molecule that make up a part of the enzyme co-factor तो अभी मैंने बताया कि यह organic molecule होते हैं classify होते हैं कि इसमें fat soluble या water soluble vitamin में और function क्या करते है as a co-factor या co-enzyme की तरह तो इसका second option सही हुआ हमारा अगला question है पारे perfectly elastic substance अब हम यह समझ लेते हैं कि elasticity क्या होती है जब हम external force जो लगा है body पे वो हटाते हैं और body original shape and size को regain कर ले तो यह property कहलाती है उसकी elasticity चुकि यह पूछ रहा है पर्फेक्ट ली कि लास्टिक बॉडी तो अब हम यह समझ लेते हैं पर्फेक्टली लास्टिक बॉडी क्या होती है यह भी वह होती है body regain original shape and size immediately and completely after removing the deforming force तो इसे कहते हैं पर्फेक्टली लास्टिक बॉडी जो बॉडी में elongation होता है body या वायर माल लेते हैं एक बॉयर है इसमें elongation होता है तो elongation of the wire यह हम जानते हैं equal to होता है f force apply into length of the wire area of the wire into e जिसे कहते हैं modulus of the elasticity elasticity अब हम इस formula से समझ सकते हैं कि जो elongation हो रहा है वायर में वो directly proportional है longation जो वायर में है वो directly proportional है force जो उस पे apply हो रहा है तो अब हम इसके option को देखते हैं इसका first option है amount of the force necessary to break the object in half is inversely proportional to length of the object तो यह wrong है दूसरा option है extent of the strength is directly proportional to applied force तो अभी हमने बताया जो extent of stretching है वो directly proportional होती है force जो उस पे apply किया जाता है तो perfectly elastic body के लिए जो extent of stretching है वो directly proportional होती है इस तरीके से इसका यह second option correct हुआ है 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 मारा अगला question है which of the following cell evoke allergic reaction and inflammation तो इसका correct option है mast cell हम जानते हैं कि mast cell में जो होता है इसमें granule पाए जाते हैं हिस्टामिन और हिपैरिन के हिपैरिन के और यह responsible होता है इस्टामिन और हिपैरिन के और यह responsible होता है allergic reaction और inflammation के लिए और इसमें जो mast cell में allergic reaction होती है वो activated होती है जब वो bind करता है serum IgE से तो हमारा यह second option correct हुआ समझ लेते हैं stem cell क्या होती है stem cell जो होती है वो undifferentiated cell होती है और differentiate करके various type of cell बनाती है जिसके पास capacity होती है self renew and regenerate करने की multiple type of mature cell इसका third option है blast cell blast cell क्या होते है blast cell जो होते हैं वो mylo blast है एक तरीके के और most of immature cell आफ myloid cell line के होते हैं मारा अगला question है फिच अग दा following buffer solution is strong acidic nature अब हम थोड़ा सब पीच के बारे में जानते हैं पीच की जो scale होती है वो 0 to 14 होती है अगर किसी substance का lower pH है तो वो acidic substance है क्या acidic solution है अगर higher pH है तो वो basic है basic solution है अब हम थोड़ा सब buffer के बारे में जानेंगे acidic buffer क्या होता है acidic buffer acidic buffer जो होता है वो होता है big acids and its salt with strong base और जो basic buffer होता है अब हम इसके first option को चेक करते है और जैलिक एसिड और ऑग्जिलेट यह acidic buffer है क्योंकि यह formed by tis formed by oxalic acids and its conjugate base oxalate तो यह acidic buffer है और यह वोरेट यह वाला option देखते हैं यह भी acidic buffer है और यह बनता किस्से है boric acid and its conjugate base borate यह भी acidic buffer है यह बनता है farmic acid and its conjugate base यह भी acidic buffer है क्योंकि इसमें acidic acid होता है और इस conjugate base तो इसमें जो चारो एक्जामपल है यह सारे acidic buffer के हैं तो हम इसमें जानेंगे कि कौन सा strong acidic solution है इसके लिए हम कोई चारो का PK value पता होनी चाहिए तो इसके लिए हम जानेंगे कि PK सबका कितना है formic acids के लिए PK 3.5 होता है acetic acids के लिए PK की value जो होती है 4.76 होती है और oxalic acids के लिए PK की value 1.25 होती है और boric acids के लिए PK की value 9.14 अब इसमें हम देख लेते हैं कि सबसे कम PK किसका है सबसे कम PK होता है oxalic acids का lower PK means strong acidic solution solution तो इसका यह first option correct हुआ हमारा अगला question है what is the iupc name of the given compound अब हम इसका पहले structure बनाते हैं इसमें दिया हुआ CS3 CH चुकि यह group bracket में लिखा हुआ मतलब यह methyl group से लगा हुआ side chain है तो इसको हम ऐसे लिखेंगे CS3 फिर CH2 CH2 फिर CL अब हम इसमें सबसे पहले parent chain को select करते हैं parent chain वो होती है जो सबसे जादा carbon atom अगर उसमें पाए जाते हैं तो वह parent chain हम select करते हैं तो 1,2,3,4 चार carbon की सबसे लंबी स्रिंखला बनेगी और अगर हम इधर से count करते हैं 1,2,3,4 तब भी 4 carbon की ही parent chain बनेगी तो अब हम select कर लेते हैं parent chain अब numbering इसमें दो तरीके से हो सकती है इधर से भी हो सकती है 1,2,3,4 तो इसमें जो side chain आ रहा है वो किस position पे आ रहा है 2 और 4 पे अगर हम numbering इधर से करते हैं तो 1,2,3,4 पे आ रहा है इधर से करने पे numbering आ रही है 1 और 4,3 पे side chain आ रही है अगर अब हमें इसमें ये confusion आ रहा है numbering किधर से करें तो जिस side से number of chain की position पहले आती है जिस side से number of chain की position पहले आती है उधर से ही numbering prefer करते हैं तो ये numbering ये हम prefer करेंगे और तो इसका नाम हो जाएगा वन क्लोरो 3-methyl butane इसका ये second option करेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों इसी प्रकार और question को देखने के लिए हमारी चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और अपने दोस्तों में जरूर share करें धन्यवाद